नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आप सभी को पता होगा आज 20 ग्रुपों से संबंधित कोर्ट में सुनवाई होनी थी और वो सुनवाई कंप्लीट हो चुकी है। क्या फैसला सुनाया है, क्या आपका एग्जाम दोबारा होगा या नहीं होगा, आगे क्या होने वाला है, डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से जरूर देखें। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को लाइक भी जरूर करें। दोस्तों, यदि आप SSC GD भर्ती परीक्षा 2025 की तैयारी करना चाहते हैं तो Chakshu पब्लिकेशन आपके लिए लेके आया है मैथ की ये बुक, जिसके अंदर 750 से ज़्यादा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं जो कि 2019 से 2024 के बीच में पूछे गए सारे क्वेश्चन हैं और उनका चैप्टर वाइज हल इस बुक में आपको देखने को मिलेगा। थोड़ा रिव्यू मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले आप देख लीजिए इंडेक्स क्या है, कौन-कौन से इसमें चैप्टर है। इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इस बुक के अंदर ये, ये चैप्टर आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद आप देखोगे जैसे फ-, पहला चैप्टर है, सबसे पहले आपको इसकी थ्योरी देखने को मिलेगी और थ्योरी के बाद प्रीवियस ईयर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने को के लिए आपको देखने को मिलेंगे और उसके बाद आप अपने आंसर भी मिला सकते हैं। सबसे लास्ट में आपको आंसर की भी देखने को मिलेगी और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन समझ नहीं आता है तो उनका हल भी आपको एक एक क्वेश्चन का इसी चैप्टर के साथ ही देखने को मिलेगा। और आपको पता ही है आजकल प्रीवियस ईयर का बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है, तो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा Chakshu पब्लिकेशन की REASONING, मैथ, जीके और Hindi की बुक भी मार्केट में अवेलेबल है। आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं FLIPKART, AMAZON या स्नैपडील से। तो दोस्तों, आप सभी को बताना चाहूँगा आज जो फैसला सुनाया गया है उसके अनुसार जज साहब ने सबसे पहले तो जो एफिडेविट फाइल था, 90 पेज का एफिडेविट फाइल जो hssc ने, अ, दिया था, सबमिट किया था, तो उसको पढ़ने के लिए अभी 2 हफ्ते का बोला है कि अगले 2 वीक में उसको पढ़ेंगे, उसको समझेंगे क्या मामला है, और उसके बाद अगली डेट मिली है। और अगली डेट बताया जा रहा है 25 अक्टूबर की डेट मिली है, जो हमें।